हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे nityam study centre में। आज हम आपके लिए लेके आए Ratio and Proportion का क्वेश्चन। तो चलिए टेन क्वेश्चन लाए हैं विथ ऑप्शन के साथ। आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो को आप स्किप नहीं कीजिएगा। हम बाई बाई से सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या है, the ratio of two numbers is three ratio four, if their sum is one hundred forty, what is the smaller number. यानी छोटा नंबर पूछ। संख्याओं का अनुपात तीन Ratio तीन अनुपात चार है, यदि उनका योग एक सौ चालीस है तो छोटी संख्या क्या है। तो इस टाइप का क्वेश्चन लगभग एग्जाम में, हर कंपटीशन लेवल के एग्जाम में, एसएससी हो या railway, SSC GD, CGL, LDC, हर एग्जाम में इस टाइप का question ratio and proportion chapter से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे मैं बताती हूँ। क्या करना है, यहाँ पे दो संख्याओं का अनुपात, यहाँ पे फर्स्ट नंबर हो गया, सेकंड नंबर, पहली संख्या या दूसरी संख्या, तो यहाँ three ratio four, first number और सेकंड नंबर हो गया। अब यहाँ पे क्या बोला, इनका यदि उनका योग, इनका योग कितना हुआ एक सौ चालीस हो गया, तो three x plus four x equal to एक सौ चालीस। इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, seven x equal to one hundred forty. X का वैल्यू निकालना है तो one hundred forty divided by seven कितना हो गया, ट्वेंटी। एक्स का वैल्यू क्या आया, ट्वेंटी। यहाँ पे क्या पूछ रहा है हम हमसे, छोटी संख्या, तो छोटी संख्या ये हो गई थ्री फोर में ये छोटा है थ्री, तो छोटी संख्या क्या है, थ्री एक्स है, छोटी संख्या थ्री एक्स है, तो हम यहाँ पे एक्स का वैल्यू जो आया है यहाँ पे पुट कर देंगे, तो थ्री इंटू ट्वेंटी यानी कितना हुआ, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, सिक्सटी हमारा आंसर हो गया, option A, option A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकेंड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, if the ratio of A to B is five ratio seven and B to C is three ratio four, what is the ratio of A to C. यदि ए और बी का अनुपात पाँच अनुपात सात है और बी और सी का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो ए और सी का अनुपात क्या होगा। यहाँ पे ए Ratio बी का अनुपात दिया और बी Ratio सी का दिया है, क्या पूछा ए और सी का अनुपात क्या होगा। तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले A ratio B ratio okay लिख दिए। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, ए टू Ratio बी कितना दिया, फाइव, ये सेवन। अब यहाँ पे बी टू सी, यहाँ पे बी हो गया, यहाँ पे हम सी लिख देते हैं। अब सी कितना, बी सी कितना दिया है, थ्री दिया है, यहाँ पे फोर दिया है, ऐसे लिख दिया। What is the ratio of A, मुझे यहाँ का निकालना है और यहाँ का निकालना है, क्या होगा। तो चलिए इसको हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे इसको एक्स भी मान सकते हैं, ओके।
तो यहाँ पे कैसे करना है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ऐसे ऐसे फिर सीधे फिर ऐसे कैसे करेंगे इसको ध्यान से देखिएगा। पाँच तीन पंद्रह, फाइव थ्री जा फिफ्टीन Ratio सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन Ratio ये सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, यानी ये हो गया, ये हमारा आंसर नहीं हुआ। पूछ रहा है क्वेश्चन में क्या, ए और सी, ए हो गया ये सी हो गया, तो अनुपात इसका क्या होगा, ए Ratio सी, सी का ए कितना है, यहाँ पे ए हो गया, ये ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। ए कितना है मेरा फिफ्टीन है और सी कितना है ट्वेंटी एट, यानी हमारा आंसर आ गया fifteen ratio twenty eight, option A, option A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, two numbers are in the ratio seven ratio nine, if their difference is sixteen, what is the smaller number. दो संख्याओं दो संख्याएं सेवन सात अनुपात नौ के अनुपात में है, यदि उनका अंतर सोलह है तो छोटी संख्या क्या है। जैसे मैंने फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया था वहाँ पे सम था, यहाँ पे डिफरेंस दिया है यानी अंतर दिया है। यहाँ पे क्या सेम टू सेम उसी प्रोसेस से इसको भी हम सॉल्व करेंगे। कितना दिया है seven x minus nine x, कितना दिया डिफरेंस सोलह दिया है। ओके, डिफरेंस सोलह दिया है तो क्या करेंगे यहाँ पे इसको माइनस के अंदर कितना हो जाएगा टू एक्स होगा। अब यहाँ पे कितना दिया है Ratio सेवन Ratio नाइन, यहाँ पे डिफरेंस कितना दिया है सोलह दिया है। इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, नाइन में सेवन माइनस करें टू एक्स हो जाएगा। ओके, यहाँ पे एक्स मान लिए, ये डिफरेंस सोलह दिया है तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा सिक्सटीन बाई टू कट्टा हमारा एक्स इक्वल टू एट। पूछ रहा है क्या छोटी संख्या, तो छोटी संख्या ये हो, छोटी संख्या क्या बोल रहा है यहाँ पे, छोटी संख्या, छोटी संख्या में कौन सी होगी सेवन, तो यहाँ पे करेंगे हम seven x, seven into x का वैल्यू एट है, एट रखेंगे, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, यानी हमारा फिफ्टी सिक्स आंसर आ गया। Option A, option A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन की ओर। फोर्थ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, the ratio of boys to girls in a class is four ratio five, if there are ninety students in total how many boys are there. कक्षा में लड़कों और लड़कियों लड़कों और लड़कियों का अनुपात चार अनुपात पाँच है। यदि कक्षा में कुल विद्यार्थी यानी नब्बे विद्यार्थी हैं तो लड़कों की संख्या कितनी है ये बताना है। तो बॉयज यहाँ पे हम लिख दिए, यहाँ पे गर्ल्स हो गया। अब क्या करना है, यहाँ पे Ratio दिया है फोर अनुपात फोर अनुपात फाइव यानी फोर Ratio फाइव दिया है। If there are ninety student, मैं इन दोनों को मिला के कक्षा में यानी नब्बे यानी नाइन्टी बॉयज और गर्ल्स दोनों हैं। क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे, four x plus five x equal to ninety. Okay, इन दोनों को जोड़ के नाइन्टी है, क्या आ जाएगा nine x equal to ninety. X का वैल्यू निकालना है नाइन्टी बाई नाइन, ये हो गया एक्स का वैल्यू टेन आ गया। अब क्या बोल रहा है यहाँ, लड़कों की संख्या कितनी होगी, तो लड़कों लड़कों की कितना है, फोर है, तो फोर एक्स हो जाएगा। बॉयज बॉयज कितनी है, बॉयज कितने हैं, फोर, यहाँ पे एक्स हो गया। एक्स का वैल्यू क्या आया, फोर इंटू टेन यानी फोर्टी। क्लास में जो भी क्या लड़कों की संख्या कितनी होगी, फोर्टी यानी चालीस। Option A, option A is the right answer. यहाँ लड़की का पूछता तो हम लड़की को यहाँ पे five x five into ten यानी फिफ्टी हो जाता है, पर यहाँ में बॉयज का पूछ रहे हैं तो हम बॉयज का ही सिर्फ आंसर देंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, rupees two hundred forty is divided in the ratio of three ratio five, what is the amount of the smaller part. Rupees, ये हिंदी में क्वेश्चन है, रुपीज यानी दो सौ चालीस रुपये को तीन अनुपात पाँच के अनुपात में विभाजित करें, छोटे भाग की राशि क्या होगी। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे Ratio दिया है थ्री अनुपात फाइव। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, three x plus five x equal to two hundred forty, eight x हो गया, ये टू हंड्रेड फोर्टी हो गया, एक्स का वैल्यू कितना है थर्टी, थर्टी आ गया। अब यहाँ बोला है छोटे भाग की राशि क्या है, छोटा भाग ये है तो थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा equal to three into x का वैल्यू यहाँ पर थर्टी दिया है, थर्टी हम पुट कर देंगे, कितना हो जाएगा नाइन्टी, यानी छोटी राशि में क्या हो गई, छोटे भाग के, छोटे भाग की राशि क्या हो गई नाइन्टी, यानी option B, option B is the right answer, option B मेरा हो गया। बट नेक्स्ट क्वेश्चन के सिक्स क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, if A and B are in the ratio of two ratio three and B and C are in the ratio of four ratio five, what is the ratio of A to C. यदि ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन है और बी और सी का अनुपात चार अनुपात पाँच है, तो ए और सी का अनुपात क्या होगा।
इससे रिलेटेड मैंने पीछे एक क्वेश्चन कराया है, सेम उसी पैटर्न पे इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। ए अनुपात बी हो गया, यहाँ पे हम सी रख दिए। ए Ratio कितना दिया है, B two ratio three. B और सी कितना दिया है, फोर, फोर Ratio फाइव। यहाँ यहाँ बी और सी का दिया है, ए की जगह पर कुछ नहीं दिया तो हम जैसे दिया है वैसे क्वेश्चन लिख दिए। अब यहाँ बोला है ए और बी का अनुपात कितना है, इतना है, और बी और सी ये हिंदी में हो गया, तो क्या करेंगे इसको सेम उसी प्रोसेस से इसको भी हम सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे यहाँ पे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे मल्टीप्लाई, ओके, इससे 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 करना है, फिर सीधे करना है, फिर ऐसे करना है, ओके। अब क्या करेंगे हम, फोर टू जा एट, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये हो गया। ये टू के टेबल से, टू के टेबल में एट आता है, टू के टेबल में एट आता है, टू के टेबल में ट्वेल्व भी आता है, टू के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता है। ये ऐसे नंबर से डिविजिबल कराना है, ये थ्री जो थ्री नंबर दिया है वो एक ही एक ही नंबर से पूरा पूरा डिविजिबल हो जाए। अब ये टू थ्री के टेबल में फिफ्टीन आता है, थ्री के टेबल में ट्वेल्व भी आता है, पर थ्री के टेबल में एट्टी एट नहीं आता है, तो हम नहीं करेंगे, इतना ही पे आंसर छोड़ देंगे। अब आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ए और सी का अनुपात क्या होगा, तो ए Ratio सी का अनुपात पूछ रहा है, तो कितना दिया है ए, ए मेरा कितना हो गया आठ, एट हो गया, सी कितना दिया हुआ फिफ्टीन, यानी ये हमारा आंसर हो गया। ओके, ऑप्शन देखते हैं किसमें, option A, option A is the right answer, eight ratio fifteen. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के, सेवन क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, two numbers are in the ratio five ratio six, if the larger number is eighty four, what is the smaller number. दो संख्याओं का अनुपात अगर फाइव पाँच अनुपात छः है, यदि बड़ी संख्या चौरासी है तो छोटी संख्या क्या है। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी देखिएगा हम कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे टू नंबर्स दिया हुआ है, ओके। अब if the larger number, larger number इसमें से बड़ा नंबर कौन सा है, पहले ये फाइव छोटा है, सिक्स बड़ा है, ये क्या बोला है लार्जर नंबर का क्या है, ये एट्टी फोर क्या है बड़ी संख्या। दो संख्या का अनुपात नहीं, यदि बड़ी संख्या का इतना है तो ये छोटी संख्या क्या होगी, यहाँ पे यहाँ पे बताना है क्या होगी। तो चलिए ये देखिएगा, ये सिक्स को एटी फोर में डिवाइड करना है। ये सिक्स का ये जो नंबर है कितना गुना है, तो इसको डिवाइड करेंगे तो ही पता चलेगा। तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा फोर्टीन, यानी ये सिक्स जो है चौदह का चौदह गुना है सिक्स का, तो मेरा मल्टीप्लाई करेंगे चौदह में और छः से फोर्टीन सिक्स जा एटी फोर। ये कितना गुना है, चौदह गुना। यहाँ पे भी हम चौदह से क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, तो चौदह पाँच कितना होता है, सत्तर होता है।
कितना होता है, चौदह पाँच सत्तर होता है, तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी। ओके, यहाँ पूछ क्या रहा है, छोटी संख्या, तो ये हमारा सेवेंटी क्या हो गया, आंसर हो गया। Option A, option A is the right answer. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एट के क्या कह रहे हैं, ए और B are in the ratio three ratio five, if B is seventy five what is the value of A. यहाँ वैल्यू ए का मुझे फाइंड आउट करना है। यहाँ पे हिंदी में क्या है, ए और बी का अनुपात तीन अनुपात पाँच है, यदि बी की संख्या पचहत्तर है तो ए की संख्या क्या होगी। ए का मुझे संख्या पूछा है, यहाँ पे ए Ratio बी हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे थ्री अनुपात पाँच, यहाँ पे क्या दिया, बी, बी कितना दिया है, बी का पचहत्तर दिया है। ओके, यहाँ पे मुझे ए का फाइंड आउट करना है। कैसे क्या होगा, सेम मैंने सेवन क्वेश्चन जैसे सॉल्व किया, सेम उसी प्रोसेस इस क्वेश्चन को भी मैं सॉल्व करूंगी। ध्यान से देखिएगा, ये फाइव जो है सेवेंटी फाइव कितना, इसको डिवाइड करेंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव होता है, यानी पाँच का ये पंद्रह गुना है, पाँच में पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पाँच को डिवाइड करेंगे सेवेंटी फाइव में कितना आ जाएगा, ये पंद्रह आया, यानी फिफ्टीन आया। ये फिफ्टीन आया, इसमें भी हम फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ही तो हमारा यहाँ का नंबर फाइंड आउट होगा। तो फिफ्टीन थ्री जा क्या होता है, फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव ये हमारा क्या होगा, फोर्टी फाइव आंसर हो गया। Forty five option A, option A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन की ओर। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या बोला है, rupees six hundred eight divided in the ratio of seven ratio eight, what is the amount of the smaller part. ये क्वेश्चन स्मॉलर पार्ट पूछ रहा है, ये रुपीज यानी छः सौ को सात अनुपात आठ के अनुपात में सात अनुपात आठ के अनुपात में बांटने पर छोटे भाग की राशि क्या होगी, यानी छोटे भाग की मुझे राशि पूछ रहा है। यहाँ पे सेवन अनुपात आठ हो गया, seven x plus eight x, यहाँ क्या बोल रहा है, ये छः सौ दिया है यानी सिक्स हंड्रेड दिया है, तो कितना हुआ सेवन एट कितना हुआ fifteen x equal to six hundred, x equal to कितना हुआ, यहीं पे कैंसिल आउट कर दे रहे हैं, पंद्रह चौके साठ, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, ये जीरो, यानी ये हो गया एक्स इक्वल टू फोर्टी, यानी छोटा पूछ रहा है, छोटा नंबर, तो सेवन एट में छोटा नंबर कौन है, सेवन है, यहाँ पे हम seven x equal to seven छोटा है तो सेवन इंटू एक्स का वैल्यू कितना है फोर्टी, यानी सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ये जीरो, यानी two hundred eighty. Option option B, option B is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नाइन्थ क्वेश्चन।
If A and B are in the ratio two ratio three and their sum is one hundred twenty, what is the value of A? यदि ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन है और उनका योग एक सौ बीस है तो ए का मान क्या होगा? तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, ए अनुपात बी। तो यहाँ क्या दिया ratio two ratio three, two ratio three दिया है। क्या बोल रहा है सम, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया था, हो गया two x plus three x equal to one hundred twenty, sum दिया है तो क्या करेंगे हम, फाइव एक्स हो गया equal to one hundred twenty, x equal to five one जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी एक्स इक्वल टू कितना आ गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आ गया, एक्स इक्वल टू ट्वेंटी फोर आ गया। अब इसको हम कैसे करेंगे, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ए का मान क्या होगा, तो ए कितना है टू है, एक टू है, ए टू दिया है, कितना हो जाएगा two x equal to A का मैं वैल्यू निकाल रही हूँ। ओके, तो ए कितना दिया है टू एक्स हो गया, तो वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे टू एक्स का वैल्यू कितना दिया है ट्वेंटी फोर, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर टू जाए कितना होता है फोर्टी एट, यानी मेरा ए का वैल्यू क्या है forty eight. Option B, option B is the right answer. उम्मीद करते हैं कि मैंने जो भी आपको सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है। ऐसी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you for watching.